स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो पर। देखिए एमपी बोर्ड की तरफ से एक ऑर्डर जारी किया गया है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने इस पर ध्यान नहीं दिया तो आपके बोर्ड एग्जामिनेशन का जो रिजल्ट आएगा उसमें आपको दिक्कत हो सकती है, आप उससे अनसेटिस्फाइड रहोगे। एंड ये जो ऑर्डर आया है वो आप सभी के स्कूल्स को दिया गया है। साथ में ये भी कहा गया है कि पंद्रह दिसंबर तक हमें घोषणा पत्र आप भेजिए, यानी कि आप सभी के स्कूल्स को एमपी बोर्ड में घोषणा पत्र देना पड़ेगा। क्या है पूरी अपडेट एंड आपको क्या करना है, सारी चीज़ें आपको बताता हूँ। वीडियो में एंड तक बने रहिए। नए हैं तो सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन आइकन जरूर ऑन करके रखिएगा। एमपी बोर्ड एग्जामिनेशन से जुड़ी सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप तक टाइम पर पहुंच जाएंगी। अब देखिए अपडेट सामने आ रही है, इसमें आपको बताया जा रहा है कि प्रवेश पत्र में त्रुटि न होने का पंद्रह दिसंबर तक देना होगा घोषणा पत्र। अब एक किस घोषणा पत्र की बात हो रही है, आपको यहाँ पर क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए रिसेंट में ही एमपी बोर्ड ने आप सभी के डमी admit card जारी किए थे। अगर आप प्राइवेट स्कूल से हैं या फिर गवर्नमेंट स्कूल से हैं तो आप सभी के टीचर्स ने आपको डमी admit card दिखाए भी होंगे, आपने उसको वेरीफाई किया भी होगा, सारी उसमें इन्फॉर्मेशन चेक की होगी, साथ में साइन करके उनको वापस दिया होगा। अगर आपने ये काम अभी तक नहीं किया है तो ये आपको अपने स्कूल से कॉन्टैक्ट करना है, उनसे पूछना है कि हमारा डमी admit card आया है या फिर नहीं आया है। अगर आ गया है तो उसमें आपको सारी चीज़ें चेक करके अगर उसमें कोई करेक्शन होना है, क्योंकि बोर्ड की तरफ से कई बार ऐसी मिस्टेक हो जाती है या फिर आपके स्कूल टीचर्स की तरफ से मिस्टेक हो जाती है आपके फॉर्म भरते टाइम कि कभी आपके नाम में मिस्टेक हो गई या फिर डेट ऑफ बर्थ में मिस्टेक हो गई, आपके फादर्स नेम में, मदर्स नेम में, अगर इन सभी चीज़ों में मिस्टेक हो जाती है तो फिर आपकी जो मार्कशीट आती है बोर्ड एग्जामिनेशन की उसमें भी सेम मिस्टेक आती है। एंड फिर उसमें अगर आप करेक्शन कराओगे तो उसमें आपके पैसे भी वेस्ट होंगे एंड तीन से चार महीने का टाइम भी वेस्ट होगा। आप उस टाइम पर परेशान ना हो, इस कारण से एमपी बोर्ड ने अभी डमी admit card जारी किए थे जो कि आपको चेक करने हैं। अब देखिए अगर ये पूरा काम आप सभी के स्कूल्स में हो चुका है, डमी admit card आपको दिखा दिए हैं, आपने चेक करके उनको वापस दे दिया है, अगर किसी का करेक्शन होना है तो करेक्शन आपने अपने स्कूल को बता दिया है, तो आप सभी के स्कूल से एमपी बोर्ड में घोषणा पत्र भेजा जाना है जिसमें कि ये सारी चीज़ें मेंशन रहेंगी कि हमने बच्चों से डमी admit card चेक करवाए हैं, उसमें कोई भी मिस्टेक नहीं है एंड जिनकी मिस्टेक है वो हमने बोर्ड ऑफिस में इन्फॉर्म कर दिया है तो उसका करेक्शन हो जाएगा एंड जिनकी भी मिस्टेक नहीं थी, जिनके admit card सही थे, तो उसमें अब कोई भी करेक्शन नहीं होना है। ये इस तरीके का पत्र वहाँ पर भेजा जाना है जिससे कि बोर्ड को ये कंफर्म हो जाएगा कि हाँ इस स्कूल से इस बच्चे का कोई भी अब करेक्शन नहीं होना है एंड इसके बाद कोई भी करेक्शन मान्य नहीं किया जाएगा, यानी कि इसके बाद कोई भी करेक्शन आप नहीं करवा पाओगे। उसके बाद जो करेक्शन होगा वो सीधे आपकी मार्कशीट में ही होगा। तो मेन अभी आपका काम यही है कि अगर आपने डमी admit card चेक नहीं किए हैं अभी तक या फिर आपके स्कूल से आपको इन्फॉर्म नहीं किया गया तो आपको खुद जाके उनसे पूछना है कि डमी admit card आए हैं या फिर नहीं आए। अगर आ गए तो आपको उसको चेक करके वेरीफाई करके साइन करके उनको देना है। अगर आपने चेक किया है, कर चुके हो, सारी चीज़ें आपकी ठीक है तो, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी आगे। एंड जिन बच्चों ने अभी तक चेक नहीं किया है तो कोशिश कीजिएगा कि बिफोर फिफ्टीन दिसंबर पंद्रह तारीख तक आपको कैसे भी करके ये पूरा काम करना है, क्योंकि उसके बाद आपका वेरीफाई हो या फिर नहीं हो, आप सभी के स्कूल की तरफ से एक घोषणा पत्र भेज दिया जाएगा और उसके बाद कोई भी करेक्शन नहीं होगा, जैसा कि मैंने आपको बता ही दिया है। तो उम्मीद है कि आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। आज की वीडियो में इतना ही। कोई डाउट आता है कमेंट कर सकते हैं या फिर आप मुझसे Insta पर डीएम करके बात भी कर सकते हैं।